हेलो व्यूअर्स, बार बार कोशिश करने के बाद भी आप हलवाई जैसा घेवर तीज त्यौहार पर नहीं बना पा रहे हैं तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए हंड्रेड परसेंट श्योरिटी वाली रेसिपी, जिस रेसिपी से मैं कई सालों से तीज के त्यौहार पर घेवर बनाती आ रही हूँ। ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है और छोटी से छोटी बारीक से बारीक टिप्स मैं आपको यहाँ पर दूंगी जिससे आपका घेवर बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। साथ ही साथ घंटों बनने वाली रबड़ी जिसे आप घेवर पर लगाकर खाते हैं उसे मैं पंद्रह मिनट में कैसे तैयार करते हैं उसकी शॉर्ट रेसिपी भी इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो इस पूरी रेसिपी को देखने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना है और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक बड़ा बर्तन लेंगे, आप परात भी ले सकते हैं और इसमें डाल देंगे ये चार चम्मच घी। ये चिकना वाला घी है दोस्तों, स्मूथ घी है, इसमें दाना नहीं है। अगर आपके घी में दाना है तो आप उसे एक बार गर्म कर लीजिएगा और उस गुनगुने घी को आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो घी गर्म हो या फिर इस तरीके से जमा हुआ, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप बस घी की क्वांटिटी पर ध्यान रखिएगा। एक सौ बीस ग्राम घी मैंने यहाँ पर लिया है और अब इसमें डाल देंगे बर्फ़। तो मैंने यहाँ पर चार से पाँच आइस क्यूब लिए हैं, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर इसे फेंटना है और अच्छे से इसको क्रीमी कंसिस्टेंसी में लाना है। तो उसके लिए आप इसमें ज़्यादा कम बर्फ़ जितनी भी आपको यहाँ पर ज़रूरत पड़े आप इसमें डाल सकते हैं। और अब धीमे धीमे इसी तरीके से हाथ से इसे फेंटते जाएंगे दोस्तों। हम यहाँ पर कोई भी मशीन का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि आपने हलवाइयों को भी देखा होगा वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में घेवर बनाते हैं, लेकिन फिर भी हाथों का ही इस्तेमाल करते हैं और हाथों से ही इस बैटर को फेंटते हैं। तो देखिए फेंटते फेंटते इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये येलो से वाइट में कन्वर्ट हो गया है। जैसे जैसे हम इस घी को बर्फ़ के साथ फेंटते जाएंगे ये हल्का होता जाएगा, बिल्कुल क्रीम जैसी कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। जैसे कि हमारी केक पे लगने वाली व्हिप्ड क्रीम हल्की और फ्लफी होती है, ऐसे ही हमारा ये घी हो गया है। तो अब ये हमारे यहाँ पर घी तो तैयार हो गया है दोस्तों और अब इसमें हम मैदा ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन सौ ग्राम मैदा ली है और अब इस मैदा को एक एक चम्मच डालते हुए मिक्स करते जाएंगे। इस बैटर को हमें लम्प्स फ्री बनाना है, यानी कि हमें इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ने देनी है। तो हम इसमें थोड़ी थोड़ी मैदा करके ही ऐड करेंगे, एक साथ बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। अब ये देखिए यहाँ पर ये गाढ़ा हो गया है, तो अब इसमें डाल देंगे दूध। तो दूध मैंने यहाँ पर सौ एम एल दूध लिया है और इसको भी थोड़ा थोड़ा करके ही मिक्स करेंगे और इसका घोल बनाएंगे। दोस्तों इस घोल को बनाने में बहुत ज़्यादा देर नहीं लगती है, तो आप ये ना सोचिएगा कि इसे बनाने में बहुत देर लगती है कि मिक्सी यूज़ कर ले या फिर वायर विस्कर यूज़ कर ले। मुश्किल से मुश्किल इस घोल को बनाने में तीन से चार मिनट लगते हैं और ये घोल बनकर तैयार हो जाता है।
तो यहाँ देखिए ये गाढ़ा घोल हो गया है और हमने इसमें बाकी बची हुई मैदा भी ऐड कर ली है और साथ ही साथ अब इसमें एक चम्मच बेसन भी ऐड कर लेंगे। तो बेसन है वो हमारे घेवर को एक अच्छा क्रंच देगा और एक हल्का सा बेसन का जो फ्लेवर आएगा ना दोस्तों, वो बहुत ही टेस्टी लगेगा उससे। जो हलवाई है वो घेवर के घोल को बनाते समय उसमें बेसन थोड़ा सा ज़रूर ऐड करते हैं। ये देखिए बहुत गाढ़ा घोल हो गया है, जैसे हम जलेबी बनाते हैं उसी तरीके का घोल बनकर तैयार हो गया है। पर जो घेवर है उसके लिए बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी जैसा हमें घोल चाहिए दोस्तों, तो उसके लिए हम यहाँ पर डालेंगे इसमें पानी। पानी जो है हमें बिल्कुल चिल्ड लेना है, बिल्कुल ठंडा पानी लेना है। तो एक लीटर मैंने यहाँ पर पानी लिया है और इसे भी थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसे मिक्स कर देंगे। और पानी ऐड करते करते ही हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच लेमन जूस, यानी नींबू का रस डालना है दोस्तों। जो नींबू है वो हमारे दूध और इस मैदे के बैटर को बांधे रखेगा, फटने नहीं देगा। यहाँ देखिए ये अभी भी गाढ़ा है तो पूरा पानी यहाँ पर ऐड कर देंगे। पूरा एक लीटर पानी इसमें ऐड हो जाने के बाद यहाँ इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, ये बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी है। और दोस्तों इतने घोल में आपके खूब सारे घेवर बनकर तैयार हो जाएंगे। अब यहाँ देखिए इस घोल को हम फ्रिज में नहीं रखेंगे क्योंकि फ्रिज में रखते ही ये इसका जो हमने मक्खन बनाया था घी का वो ऊपर आ जाएगा और अगर हमने इसे बाहर रख दिया तो वो मेल्ट होता रहेगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर एक बड़ा बर्तन ले रही हूँ, उसमें थोड़ी सी आइस क्यूब डाल रही हूँ और पानी डाल रही हूँ। बैटर वाले इस घोल वाले कटोरे को हमें यहाँ पर इसके ऊपर रख देना है। अब घोल को डालने के लिए हम यहाँ पर या तो इस तरीके की सॉस बॉटल ले लेंगे या आप किसी तरीके की वाटर बॉटल ले सकते हैं और उसमें ऊपर छेद कर सकते हैं। या आप थोड़ा थोड़ा बैटर आसानी से चम्मच से डाल सकते हैं, तो आप इस तरीके से चम्मच और एक कटोरे में बैटर ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो बर्तन लिया है वो ऊंचा बर्तन लिया है और इसका बॉटम जो है वो काफ़ी हैवी है और साथ ही साथ आधे बर्तन से हमें ज़्यादा घी लेना है और फ्लेम को हमें इसके बॉटम के जितने ही रखना है, उससे ज़्यादा हमें इसमें आंच नहीं देनी है। तो दोस्तों जो घी है वो बहुत तेज़ गर्म होना चाहिए। एक एक चम्मच के बराबर घोल डालेंगे और जब पहली बार का घोल सेट हो जाएगा तभी दोबारा हम इसमें घोल को डालेंगे। जैसे जैसे आप घोल डालते जाएंगे दोस्तों वैसे वैसे घी थोड़ा ऊपर की तरफ आएगा और उसी से हमारी जो घेवर है उसमें जाली बढ़िया बनेगी। अगर आपका घी बीच में कम हो जाता है तो आप इसमें तेज़ गरम घी ऊपर से ऐड करते जाइए। और यहाँ देखिए 20 से 25 बार इस घोल को डालने के बाद यहाँ पे देखिए हमारा जो घोल है वो सेट हो गया है और एक अच्छा सा मोटी लेयर इसने नीचे तैयार कर ली है। अगर आपके घेवर के बीच में छेद बन रहा है तो ठीक है, अदरवाइज़ आप किसी भी नाइफ से या फिर किसी भी गोल चीज़ से उसमें बीच में होल कर दीजिए। होल करने का पर्पस बस इतना सा होता है दोस्तों, जिससे कि वो इजीली निकाला जा सके उस बर्तन से। तो ये हमारा घेवर बनकर तैयार हो गया है, इसे अच्छे से सिकने देते हैं। और यहाँ देखिए ये जो ऊपर की लेयर है बहुत अच्छे से सेट हो गई है, हल्की हल्की ब्राउन हो गई है। तो हम इस तरीके से एक नाइफ़ इस्तेमाल करेंगे या फिर आप कोई चम्मच ले सकते हैं और इसकी किनारियों को साइड से निकालते हुए इसे हल्के से प्रेस कर देंगे और इस तरीके से किसी भी चम्मच या चाकू से इसे अच्छे से घी में डिप कर देंगे और 30 से 40 सेकंड तक इसे इसी तरीके से डिप रहने देंगे। और यहाँ देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, कितना अच्छा ब्राउन ये सिक कर तैयार हो गया है। और थोड़ी देर तक इसमें इसी तरीके से ऐसे रखेंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा घी निकल जाए। और फिर यहाँ पर एक चलनी ली है, इसके ऊपर हमने ये घेवर निकाल लिया है। और ये देखिए इसका घी सारा निकल जाएगा, उसी के बाद हम इसे यूज़ करेंगे। तो दोस्तों इतने घोल में आपके पाँच से छः घेवर बनकर तैयार हो जाते हैं। तो देखा आपने दोस्तों कितने बढ़िया जालीदार घेवर हमारे बनकर तैयार हुए हैं, बिल्कुल हलवाई जैसे लग रहे हैं। कोई भी इसे देखकर नहीं कह पाएगा इसे आपने घर में बनाया है। तो अब जल्दी से हम बना लेते हैं अपनी झटपट रबड़ी जो इस घेवर पर लगने वाली है। इंस्टेंट रबड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है और इसमें डाल देंगे दूध। तो एक लीटर दूध लिया है मैंने और ये पहले से उबाला हुआ दूध है, तो मलाई सहित ही इसे ले लेंगे और इसे गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं करेंगे दोस्तों, बस एक उबाल आने देंगे। इंस्टेंट रबड़ी बना रहे हैं तो हमें यहाँ पर दूध को गाढ़ा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो जब तक ये दूध उबल कर तैयार होता है, इसको गाढ़ा करने के लिए एक छोटा सा घोल तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक चौथाई कप मिल्क पाउडर और खाने वाली चम्मच से देखें तो दो बड़े चम्मच के करीबन ये मिल्क पाउडर है और इस मिल्क पाउडर को हम नॉर्मल दूध से घोल बना लेंगे। अब आप सोच रहे होंगे अगर आपके घर में मिल्क पाउडर ना हो तो क्या करें, तो कोई बात नहीं, आप बिना मिल्क पाउडर के भी इस इंस्टेंट रबड़ी को बना सकते हैं दोस्तों। इस मिल्क पाउडर से बस एक दूध में क्रीमीनेस आएगी, उसमें एक टेस्ट आएगा और साथ ही साथ वो दूध को गाढ़ा करने में मदद करेगा। हमें इसमें बिल्कुल भी एक भी लम्स नहीं चाहिए, वरना ये हमारे दूध में भी जाकर लम्स बना लेगा। तो इसके लिए आप इसे छान लीजिएगा। ये बिल्कुल अच्छे से घोल बनकर तैयार हो गया है। तो दूध में अब अच्छे से उबाल आ गया है और हमने जो अब मिल्क पाउडर के साथ घोल बनाया था उसे हम यहाँ पर छान के डाल देंगे। और फ्लेम को हमें यहाँ पर मीडियम करना है और इस मिक्सचर को अच्छे से जल्दी से चलाना है, क्योंकि जो मिल्क पाउडर है वो बॉटम में जाके लगने लगता है। तो हमें जल्दी से इसे लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक करीबन पकाना है। तो आप फ्लेम को मीडियम टू हाई कर सकते हैं। तो दोस्तों तीन से चार मिनट तक हमने दूध को मिल्क पाउडर वाले मिक्सचर के साथ पका लिया है, लेकिन ये इतना गाढ़ा नहीं है जिसे ये रबड़ी की तरह इस्तेमाल किया जा सके। तो यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक, और वो ट्रिक ये है कि हम यहाँ पर लेंगे तीन स्लाइस वाइट ब्रेड की और उसकी साइड्स को निकाल देंगे। ये वाइट ब्रेड ही हमारी रबड़ी में जाएगी और बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देगी।
तो आप बिलीव नहीं करेंगे, ये रेसिपी बिल्कुल कारगर है। आप सोचेंगे ये वाइट ब्रेड से रबड़ी का टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा, पर आप जब इसे ट्राई करेंगे, बनाएंगे अपने घर में और इसे किसी के सामने प्रेजेंट करेंगे, कोई कह नहीं पाएगा कि इसे आपने ब्रेड से रबड़ी बनाई है। अब जो हमारी जो ब्रेड की साइड है ना, इन्हें आप किसी भी रेसिपी में ग्राइंड करके as a bread crumbs use कर सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सिंपल वाइट ब्रेड चाहिए। तो दोस्तों यहाँ मैंने ये छोटे छोटे टुकड़े इस ब्रेड के तैयार कर लिए हैं। और साथ ही एक मिक्सी जार में हम ले लेंगे यहाँ पाँच से छः बादाम। आप काजू, बादाम, पिस्ता जो भी आपको पसंद हो, जिसका भी फ्लेवर आपको रबड़ी में पसंद हो वो आप यहाँ डाल सकते हैं। और ले लेंगे एक ब्रेड, ये हमारी चौथी ब्रेड है और इस ब्रेड को भी हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ मैंने ब्रेड को अच्छे से पीस लिया है बादाम के साथ। तो यहाँ एक ब्रेड को तो हमने पीस लिया है और तीन ब्रेड को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। और अब इन सब चीज़ों को दूध में ऐड कर देंगे। तो यहाँ दोस्तों मैंने इस दूध को टोटल आठ से दस मिनट पका लिया है। और अब इस दूध में ब्रेड के टुकड़े और ब्रेड जिसे हमने मिक्सी में ग्राइंड किया है उसे दोनों को डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। और बहुत ज़्यादा दोस्तों इसे चलाएंगे नहीं, बस हल्के हाथों से ही इसे मिक्स करेंगे। तो दोस्तों इस रबड़ी में बस यही खास बात है कि आपको जब ये ब्रेड ऐड कर दें उसके बाद आप इसे ओवर मिक्स ना करें, बस थोड़ा सा ही हमें इसे चलाना है। और अब इसमें साथ ही डाल देंगे चीनी। तो यहाँ हम घेवर के लिए इसे इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मैं थोड़ी सी इसके लिए चाशनी भी घेवर में ऐड करूँगी, इस, इसलिए मैं इसे थोड़ा हल्का मीठा बना रही हूँ। और अब इसे हल्के हाथों से दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे और हल्के हाथों से इसे चला लेंगे। तो दोस्तों ये रबड़ी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है और अब गैस बंद कर देंगे। रबड़ी को पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे और एक से दो घंटे इसे फ्रिज में रखेंगे। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर डाल सकते हैं, केसर डाल सकते हैं या फिर रोज़ वाटर डाल सकते हैं। मैंने इसे प्लेन बनाया है क्योंकि मैं इसे घेवर पर लगाने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने इसमें कोई भी फ्लेवर एजेंट नहीं डाला है। तो ठंडी ठंडी रबड़ी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है और अब हम इसे अपने घेवर पर लगा लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ घेवर को एक स्टैंड पर रख लिया है और अब इस पर थोड़ी सी शुगर सिरप डाल देंगे। ये शुगर सिरप मैंने आधा कप चीनी और आधा कप पानी के साथ बनाया है। ये चिपचिपी हमारी चाशनी है, इसमें कोई तार नहीं है, ये सिंपल हमारा शुगर सिरप है। और अच्छी तरीके से घेवर के ऊपर अप्लाई करने के बाद हम अपनी रबड़ी डाल देंगे और अगर आप चाहें तो इसमें गुलाब की पंखुड़ियों से भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं और साथ ही साथ थोड़ी सी चांदी की वर्क भी इसमें लगा देंगे। और ये देखिए इतना सुंदर हमारा इतना टेस्टी घेवर बनकर तैयार है दोस्तों। ये हलवाई स्टाइल हमारा घेवर बनकर तैयार है दोस्तों। इसे मन मुताबिक डेकोरेट करिए, अपने तरीके से इसे बनाइए। ये परफेक्ट हलवाई स्टाइल घेवर की रेसिपी आपको कैसी लगी है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।